Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी बहुत ही अच्छे होंगे। और गुड मॉर्निंग, बिल्कुल सुबह सुबह का टाइम है और अभी बज रहे हैं सुबह के सात। तो मैं बहुत टाइम की उठी हूँ, काफ़ी समय हो गया है, मतलब चार, सुबह के चार बजे की उठी हूँ और आज है स्पेशल Karva Chauth. तो चार बजे उठी थी, मैंने सरगी खाई थी, फिर उसके बाद मैंने नहाया तो मेरे तो बाल भी सूख गए हैं। तो बस मैं तेल लगाने की तैयारी कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैं एक दिन भी सिर में बाल में तेल नहीं लगाती ना तो बहुत सिर में दर्द होने लगता है, तो इसलिए मैं तेल लगाती हूँ हमेशा तेल। और मैं हमेशा दो तेल मिक्स करके लगाती हूँ और नहीं होता है तो फिर एक ही लगा लेती हूँ, पर सरसों का तेल ज़रूर लगाती हूँ मैं, बालों में हमेशा वही लगाती हूँ। तो अभी थोड़ा ठंड का टाइम भी चल रहा है तो मैं नारियल तेल भी लेकर आई थी, इससे लगाने से हाथ पैर सॉफ्ट रहते हैं, तो वही लगा रही हूँ। और ये वीडियो थोड़ा सा का लेट हो जाएगा, प्लीज़ उसके लिए सॉरी, पर देखिएगा ज़रूर, बहुत ही अच्छा है। और वो इसलिए हो रहा है थोड़ा सा लेट क्योंकि मैंने वीडियो बना तो लिया था पर एडिटिंग करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला, क्योंकि ना अभी मैंने उस दिन आ, उस दिन बताया था ना आप लोगों को थोड़ा सा काम हैगा तो घर में चल रहा है, और Karva Chauth के बिल्कुल दूसरे ही दिन काम शुरू हो गया था। अगर मैं एक दिन और ना रोकती ना तो वो Karva Chauth के दिन से ही, आज के दिन से ही काम लगा रहे थे। तो आ, बिल्कुल मेरे पीछे जो आ, वो रखा है ना वहाँ से ड्रम, आ, वहीं से थोड़ा सा काम चालू होना है, तो इतना ज़्यादा फैल गया है, बहुत ज़्यादा, तो इस वजह से मैं नहीं कर पाई और बहुत लेट हो गया, नहीं तो मेरा वीडियो आप लोगों को एक दिन पहले मिल जाता। और अभी थोड़ा सा लेट हो ही जाऊंगी, अगर मैं वीडियो भी नहीं बना पा रही हूँ ना, बिल्कुल इतना ज़्यादा डस्ट सब कमरे में बहुत, हाँ वही धूल डस्ट भरा हैगा, तो इस वजह से नहीं कर पा रही हूँ। तो वही हस्बैंड बोल रहे थे कि कल ही से काम लगाते हैं, आज रहने देते हैं। तो हमने कहा सही भी है, कल से कराएंगे आज, क्योंकि बिल्कुल उपवास वाला दिन है तो हिम्मत तो होने वाली नहीं है। और आज भी कोई कस, कम काम नहीं थे, बहुत सारे काम थे, तो मैंने सुबह से बहुत सारे काम किए। और उसके बाद शाम के चार बजे मैं फुर्सत हुई हूँ, तो शाम के चार बजे से फिर मैं खाना में लगूँगी, क्योंकि बहुत सारे आइटम बनाने हैं और आप लोगों से शेयर करूँगी, पर वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा।
तो मैंने बालों में तेल लगा लिया है और जूड़ा बना लिया है, कल धोऊंगी बालों को। और ये दूसरा कंबल भी धुल गया है, बस दो दिन में सूख जाएगा। चलिए बताती हूँ आप लोगों को ये काम फैला हुआ है।
आ गया है ये तो इसको लगाना है। और अभी मतलब बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ मैं, बहुत ही ज़्यादा। तो यहाँ पे ये काम भी चल रहा है। सिलाई कट तो ये भी मैं बना रही हूँ। तो अभी तो मेरा यही सब चल वन बहुत जल्दी हैगी और आप आप लोगों को आवाज़ भी अच्छी नहीं आ रही होगी। तो मेरा लुक ये है, देख लीजिए। और बस मैं जा रही हूँ बहुत जल्दी क्योंकि पूजा में बुला रहे हैं सब लोग तो बहुत ज़्यादा देर हो रही है। तो आगे का मैं बाद में बात करूँगी आप लोगों से। थोड़ा सा और दिखा दे रही हूँ।
और यहाँ पर पूरी फाइनली तैयारी हो गई है जब आकर मैं आप लोगों से मिल रही हूँ, क्योंकि बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला आप लोगों से कुछ भी शेयर करने का।
ये है मेरा फाइनल लुक, कुछ इस तरह की साड़ी है ये, पूरे लहंगे वाली है। तो अभी मैं पूजा करने जा रही हूँ, फिर आप लोगों से आगे बात करूँगी क्योंकि वाकई में बहुत देर हो चुकी है, बज गए नौ तो सब लोग बुला रहे हैं तो मैं जाती हूँ।
और मैं यहाँ डायरेक्ट शाम की पूजा के बाद ही आप लोगों से मिल रही हूँ, क्योंकि ना बिल्कुल भी मुझे मोबाइल उठाने का टाइम नहीं मिला। मुझे इतनी जल्दी जल्दी आप लोग तो समझ ही सकते हैं कि हाँ शाम के मतलब ये वाली पूजा तो खैर जल्दी हो जाती है, वो तो चाँद का इंतज़ार हम बाद में भी कर लेते हैं, पर पूजा का टाइम जो रहता है वो हम लोग ने की। और मैं पूजा का इसलिए शेयर नहीं कर पाती क्योंकि मेरे साथ ना उस साल भी यही प्रॉब्लम हुई थी कि मेरे साथ ना मोबाइल के लिए कोई होता नहीं है जो शूटिंग कर सके वीडियो की, तो बस यही प्रॉब्लम हो जाती है मेरे साथ, तो मैं अकेले नहीं कर पाती हूँ। अब वहाँ जाएंगे तो किसको पकड़ाएं किसको नहीं, तो समझ नहीं आता है। तो बस यहाँ पर मैंने कार्तिक को पकड़ाया है थोड़ी देर के लिए मोबाइल, तो वो भी उसने भी जैसा बना उसने बना दिया है, क्योंकि उससे भी थोड़ा बनता नहीं है, वो बच्चा है उसको क्या समझ। तो बस उससे मैं थोड़ा सा बोल रही थी थोड़ा थोड़ा कैप्चर कर दे, तो फिर भी उसने ठीक ठाक ही बना दी है। और यहाँ पर मैं पूजा हो गई थी तो बस अब मैं अपने घर पे ही आ गई हूँ वापस। तो चाँद मैं घर पे ही देखती हूँ और अपने चाँद को भी, तो बस वही कर रही थी मैं। मैं जिस दिन ना थोड़ा सा तैयार हो जाती हूँ ना तो मैं अपने आप को बहुत निहारती हूँ, तो वही मैं आप लोगों को फिर से दिखा रही थी कि एक बार और दिखा देती हूँ। देख लीजिए मेरी साड़ी। और आज के दिन ऐसे मतलब पल्ला, आज के दिन नहीं कोई भी त्यौहार वगैरह मैं ऐसे पल्ला लेना चाहिए, इसको उल्टा बोलते हैं कि सीधा, शायद उल्टा बोलते हैं जो भी, तो ऐसा लेते हैं। और ये है खाना, मैंने खाना खाना इसलिए शूट नहीं किया आप लोगों से क्योंकि मैं बता रही थी ना बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, मुझे बहुत सारी चीज़ें बनानी थी, तो मैंने और सच बता रही हूँ, मैंने ना घर में ही बनाई है सारी चीज़ें, मैंने एक रुपये का कुछ भी नहीं मंगाया। मैं सिर्फ़ करवा बस लेके आई थी और वो भी जो लास्ट वीडियो डाला है ना, उसी दिन लेकर आई थी और रख दिया था मैंने। दूसरे दिन तो मुझे जाने भी नहीं मिला था मतलब समय ही नहीं निकाल पाई मैं और यहाँ तक कि मेहंदी भी नहीं लगाई, आप लोग देख रहे होंगे। बिल्कुल मेहंदी नहीं लगी मेरे हाथों में, क्योंकि ना मेहंदी मेरे से तो बनती नहीं है, मैं सच बता रही तो मैंने नहीं लगाई।
और यहाँ
यहाँ पर मैंने मिठाई पाँच प्रकार की बनाई थी, बस थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, पचास साठ रुपये का मैंने सामान मंगाया था अपने हस्बैंड से, और खाना भी पाँच प्रकार का बनाया। तो अभी थोड़ी देर से आप लोगों को खाना भी और मिठाई भी दिखा दूँगी।
आज ना सबसे ज़्यादा टाइम चाँद निकलने में लग गया है, क्योंकि मुझे लगता है इसी साल सबसे ज़्यादा लेट हुआ है, क्योंकि पूजा तो नौ, साढ़े नौ बजे करीब हो ही गई थी, पर चाँद ना दस बजे करीब निकला है यहाँ पर हमारे जबलपुर में। तो बस उसके कारण ना काफ़ी रात हो गई थी, फिर चाँद की पूजा की घर आकर तो रात के ग्यारह बज ही गए थे। तो बस अब हम लोग खा रहे हैं खाना, और जब तक हम लोग तो रात में वैसे ऐसे ही खाते हैं साथ मिलकर ही रोज़ मतलब डेली। तो कार्तिक भी बैठा था भूखा, वो भी नहीं खाया था, तो बोला था सब लोग खाएँगे, मम्मी पापा जब मैं भी खाऊंगा, तो वो भी बैठा रहता है हमें हम लोगों के लिए। तो बस हम लोग अभी खाना खा रहे हैं और मुझसे इतना ही हो पाया, प्लीज़ आप लोग ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा और इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहिए और बताइएगा मेरी वीडियो कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
तो ये देखिए, ये गुलाब जामुन है, ये मिठाई है और ये थोड़ा सूजी के है ना, ज़्यादा हो गए थे, वो रस चला गया था तो थोड़ा फूल हो गए। और ये रसमलाई और ये तो सब्जी है।
तो इतना ही खाना बनाते बनाते मैं चार बजे स्टार्ट की थी, मैंने बनाना शुरू किया था, तो रात के साढ़े आठ बज गए थे बनाते बनाते। तो बस ये इसी वजह से इसका इसमें टाइम हो गया था और मैं कुछ नहीं कर पाई ज़्यादा।
तो सभी चीज़ें टेस्ट करना बनता है। और आज के दिन तो मैं इतना मतलब हर Karva Chauth में ऐसे ही बनाती हूँ, बहुत बहुत खुशी से बनाती हूँ। कोई खाने के मामले में मुझसे दिन भर खाने में लगा दे बनाने के लिए तो मैं बना लूँगी खाना। तो बस ऐसे ही रहा कुछ Karva Chauth मेरा, आप लोगों से पूरा वीडियो नहीं शेयर कर पाई। और यहाँ पर कार्तिक मेरी पिक्चर क्लिक कर रहा था तो बोल रही इस वीडियो में ऐड हो गई है ये वीडियो थोड़ा सा, तो मैंने सोचा ठीक है।
तो मेरी पिक्चर क्लिक कर रहा था, कह रहा था, मम्मी अच्छी लग रही है। तो और यहाँ पर मैं आप लोगों से थोड़ी सी बात कर रही थी, पर वो क्या है, जिस घर में मैं पूजा करने गई थी ना, वहाँ पे था जन्मदिन। तो इतने डीजे बज रहे थे कि फिर मुझे यहाँ से अपनी वॉइस कट करना पड़ा, क्योंकि इतनी ज़्यादा नॉइज़ आ गया रहा कि मेरी आवाज़ ही नहीं आ रही थी और वहाँ की गाने की इसमें ज़्यादा आ रही थी। तो इस वजह से फिर मैंने कट कर दिया तो मैं इस वजह वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो यही कह रही थी मैं आप लोगों से कि मैं कुछ नहीं शेयर कर पाई और मेहंदी तक नहीं लगा पाई। मुझे ना सबसे ज़्यादा मेहंदी का वो रहता है कि मैं हर साल मेहंदी नहीं लगा पाती, क्योंकि मुझसे बनती भी नहीं है। यही बोल रही थी और प्लीज़ अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को और इस Karva Chauth को भी प्लीज़ मेरे एंजॉय कीजिए आप लोगों से। और आप लोगों को खाना कैसा लगा मेरा आज का और मैं कैसी लग रही हूँ और
और मैंने कोई शॉपिंग भी नहीं की थी तो बस मैंने पहले भी बताया था आप लोगों से। तो बस यही मैंने लहंगे स्टाइल में जो साड़ी थी मेरी तो मैंने वही पहनी हुई है। तो ये मेरी रक्षाबंधन की साड़ी है और काफ़ी मतलब पुरानी है, ज़्यादा भी नहीं आ, मतलब तीन चार साल हो चुके हैं इसको। तो काफ़ी हैवी साड़ी थी ये, बहुत ज़्यादा मम्मी ने दी थी। तो वही मैंने पहन ली है क्योंकि इस समय मैं शॉपिंग क्या मैं कुछ भी नहीं ले पा रही थी तो बस मैंने इसी तरह से अपना काम चला लिया है और यही मेरा सिंपल सा मेकअप है, मेरा लुक है, बस मैं यह इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं करती। आप लोगों ने तो मेरी हर वीडियो में देखा होगा। और मेकअप प्रोडक्ट मैं ज़्यादा यूज़ करती नहीं हूँ तो मैं आप लोगों से क्या शेयर करती।
तो मैं वीडियो का यहीं पे एंड कर रही हूँ और मैं मिलूँगी किसी अच्छी सी वीडियो के साथ। बहुत तेज़ वाली नींद आ रही है तो मैं सो जाऊँगी।
और एक क्वेश्चन का जवाब भी दे देती हूँ कि उन्होंने कहा था कि पेड़ नीचे अपने पेड़ हैं ना जो गमले वो नीचे रख लें तो वो मैं इसलिए नहीं रख रही हूँ क्योंकि अगर मैं नीचे रख दूँगी तो उनमें धूप नहीं लगेगी और फिर तो वो और भी ग्रो नहीं होंगे। तो पेड़ पौधों को धूप और पानी की बहुत ज़रूरत है इस वजह से, क्योंकि पेड़ लगे हुए हैं ना बड़े बड़े तो उनके कारण पूरी धूप नीचे बिल्कुल छाया आ जाती है, इस कारण मैं ऊपर रखी हुई हूँ।